तो इस वीडियो में हम बात करेंगे IREDA SHARE के बारे में। अभी के टाइम अगर देखा जाए back to back upper circuit हमें देखने को मिल रहे हैं एंड उसी के साथ साथ रिसेंटली हमने जो स्टॉक है जब लगातार गिरावट हो रही थी तो एक सौ पच्चीस रुपये, एक सौ तीस रुपये के लेवल के आसपास दोस्तों सजेशन यहाँ पे दिया था। एंड अभी के टाइम देखा जाए तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रहा है। जिस गति से ये स्टॉक गिरा था अगेन उसी गति से ये शेयर हमें जंप करते हुए देखने को मिलता है। क्या टारगेट रह सकते हैं? सुबह के टाइम एक सेलिंग प्रेशर बनी थी, मार्केट में भी दोस्तों आज के दिन प्रेशर रहा, वॉल्टिलिटी बहुत ज़्यादा देखने को मिली एंड उसी वॉल्टिलिटी के बीच IREDA ने यहाँ पर आज हमें अपर सर्किट लगाते हुए नजर आया। क्या व्यू रहेगा, क्या ये दोस्तों अगेन दो सौ रुपये के लेवल को ब्रेक करेगा, तो वो इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। फाइव डेज़ का अगर आप डेटा देखेंगे तो टेन परसेंट तक का अच्छा खासा जंप मिला है। वन मंथ में यहाँ पे टू परसेंट की तेज़ी दिखी है, शेयर गिर के अगेन यहाँ पे रिवर्स हुआ है। एंड सिक्स मंथ की बात की जाए वन सिक्सटी टू परसेंट तक के रिटर्न्स कंपनी ने हमें निकाल के दिए हैं। वन ईयर में दोस्तों यहाँ पे वन सिक्सटी टू परसेंट तक के रिटर्न्स जो है वो IREDA SHARE में हमें मिले हैं। देखिए दोस्तों IREDA में जो ये तेज़ी चल रही है, रीज़न क्या है, क्या है दोस्तों यहाँ पे वजह जिस वजह से ये शेयर कंटिन्यू भाग रहा है। रीज़न दोस्तों ये है कि रिसेंटली यहाँ पे कंपनी ने अपडेट दिया है, कंपनी ने अपने बैलेंस शीट का, कंपनी ने क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स का अपडेट दिया है, क्वार्टर फोर बिजनेस का अपडेट दिया है। तो क-, मजबूत क्वार्टर फोर बिजनेस अपडेट के बाद IREDA के शेयर दोस्तों कंटिन्यू हमें जंप करते हुए नजर आ रहे हैं। इसमें हुआ ये है कि कंपनी ने अपना जो डेट है वो यहाँ पर अच्छा खासा डेट के ऊपर पकड़ बनाई है। इकतीस मार्च को समाप्त तिमाही के लिए IREDA ने तेईस हज़ार सात सौ छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए के ऋण की स्वीकृत किए हैं। हालांकि IREDA ने दोस्तों यहाँ पर जो है कि फंड रेजिंग का जो प्लानिंग किया था चौबीस हज़ार करोड़ का, उसकी वजह से भी शेयर में अच्छा खासा हमें ग्रोथ देखने को मिला है। जिसकी जो कंपनी ने फंड रेजिंग का प्लानिंग किया था चौबीस हज़ार करोड़ का, उसी वजह से एक अच्छा खासा हमें जंप भी नज़र आया। क्योंकि देखिए चौबीस हज़ार करोड़ का जो ये फंड रेजिंग है ये कंपनी के बिजनेस को बढ़ाने में मदद करेगा और इसी वजह से शेयर में हमें एक तेज़ी जो है वो देखने को मिली। उसी बीच यहाँ पे IREDA ने इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस को समाप्त तिमाही वित्तीय वर्ष के लिए आंकड़े जो है वो पब्लिश किए, जिसमें सैंतीस हज़ार तीन सौ चौवन करोड़ रुपए के साथ सबसे अधिक ऋण स्वीकृत किए हैं। यह पिछले वर्ष में दोस्तों यहाँ पर जो था बत्तीस हज़ार पाँच सौ सतासी करोड़ रुपए का आंकड़े था, बत्तीस हज़ार पाँच सौ सतासी करोड़ का आंकड़ा था, वो भी बढ़ के हो चुका है सैंतीस हज़ार तीन सौ चौवन करोड़। तो जो कंपनी के क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट्स के आंकड़े हैं वो हमें बहुत ही अच्छे देखने को मिलते हैं। बिजनेस अपडेट्स जो है वो बहुत ही अच्छे नज़र आ रहे हैं। कंपनी का जो ऋण स्वीकृत है वो यहाँ पे डेट स्वीकृत है वो यहाँ पे फोर्टीन परसेंट हमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है ईयरली वाइज, जो कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा प्रदर्शन कंपनी का दिखा रहा है। कंपनी का जो बिजनेस ग्रोथ है वो अच्छा खासा चल रहा है। तो अब आगे क्या व्यू रहेगा, क्या टारगेट रहेंगे, सबसे पहले अगर मैं आज के आंकड़े दिखाऊं तो दोस्तों IREDA अभी के टाइम यहाँ पर जो है आपका स्टॉक ओपन होता है वन फोर्टी एट पे, हाई लगाता है one fifty seven and low लगाता है वन फोर्टी सेवन रुपीज़। वॉल्यूम्स की बात की जाए तो यहाँ पे दो करोड़ साठ लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम देखने को मिलता है। एंड अभी के टाइम एम ऑर्डर अगर आप देखेंगे तो एक अच्छे एम ऑर्डर के साथ कंपनी यहाँ पे आज क्लोजिंग दिया है। तेरह लाख क्वांटिटी का यहाँ पर दोस्तों हमें एक अच्छा खासा एम ऑर्डर देखने को मिल रहा है। देखिए दोस्तों, IREDA में long term and medium term view मेरा व्यू हमेशा बुलिश रहा है। And medium term and long term वालों को मैंने ये भी बोला था कि इलेक्शन तक अगर आप इस शेयर में रुकते हैं तो 250 तक के भी ये कंपनी टारगेट हमें दिखा सकती है। तो अभी तक देखिए 250 गया नहीं है, क्या ये इलेक्शन तक जा सकता है या फिर इलेक्शन के बाद तक ये जा सकता है, वो भी जानेंगे। देखिए यहाँ पर अभी के समय हमें ये देखना है कि गवर्नमेंट जो है किस बिजनेस पे फोकस कर रही है। गवर्नमेंट का देखिए काम यही है कि अपने देश को यहाँ पर अच्छी तरीके से चलाना। देश कैसे चलता है, देश के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पहली जो चीज़ होती है वो होती है डिफेंस, रक्षा। तो गवर्नमेंट डिफेंस पे फोकस कर रही है, आपके डिफेंस शेयर जंप कर रहे हैं। दूसरी जो इंपॉर्टेंट दोस्तों चीज़ होती है, लोग जो है भारत में हर दिन करोड़ों लोग दोस्तों ट्रैवल करते हैं, तो जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो इंपॉर्टेंट है। ट्रांसपोर्ट सिस्टम में देखिए अगर सड़क नहीं होगी तो ट्रैवलिंग नहीं होगी, और यहाँ पे रेलवे वगैरह नहीं होंगे तो ट्रैवलिंग हमें देखने को नहीं मिलेगी। ये सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गवर्नमेंट यहाँ पे सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर इनके ऊपर भी फोकस कर रही है, रेलवे पर भी फोकस कर रही है। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों चीज़ ये है कि यहाँ पर जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं पे अगर जा रहे हैं तो बहुत तो मैक्सिमम लोग दोस्तों हर दिन इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हैं। दुनिया का हर एक इंसान कुछ ना कुछ परसेंट इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करता ही है, कुछ ना कुछ यूनिट इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करता ही है। तो इलेक्ट्रिसिटी दोस्तों हमारी बेसिक नीड बन चुकी है। अगर आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो या फिर आप यहाँ पे लैपटॉप यूज़ कर रहे हो, अगर आप गाड़ी चला रहे हो तो वहाँ पर भी इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होगी। सारी चीज़ों में इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होती है। बड़ी बड़ी इंडस्ट्री है वहाँ पे भी इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होती है। तो तीसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट अपना रहता है इलेक्ट्रिसिटी। और जो ये बड़ा बड़ा ट्रांसपोर्ट सिस्टम वगैरह ये तैयार होता है, रेलवे वगैरह ये तैयार होते हैं, ये इलेक्ट्रिसिटी के बिना नहीं हो सकते। तो इसी वजह से जो गवर्नमेंट का पहला जो फैक्टर रहने वाला है वो इलेक्ट्रिसिटी को बढ़ावा देना, इलेक्ट्रिसिटी कंपनियों को बढ़ावा देना, इनको सपोर्ट करना। तो IREDA के ऊपर गवर्नमेंट का फुल सपोर्ट है, फ्यूचर इसका हमें ब्राइट देखने को मिलेगा। बयालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप हो चुका है, जैसा मैंने आपको पहले बोला था, आने वाले समय में एक लाख करोड़ का भी मार्केट कैप होगा। ये कोई एक दो दिन में नहीं होगा दोस्तों, टाइम लगेगा, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। जो पेशेंस रखेगा वही यहाँ पे पैसा बनाएगा। आर ओ आर ओ सी आंकड़े हमें अच्छे देखने को मिल रहे हैं। कंपनी के क्वार्टरली अगर आप डेटा देखेंगे, रेवेन्यू आठ सौ उनसत्तर करोड़ से इंक्रीज होकर बारह हज़ार सॉरी बारह सौ तिरपन करोड़ का हो चुका है। प्रॉफिट ऑल टाइम हाई पे है तीन सौ छत्तीस करोड़। ईयरली वाइज अगर आप देखेंगे सेवेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट यहाँ पे जंप किया है। बैलेंस शीट इंप्रूवमेंट आ रही है, तीन हज़ार छः सौ करोड़ का रिजर्व हो चुका है, डेट फोर्टी थाउजेंड करोड़ का हो चुका है। टोटल एसेट यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड करोड़ देखने को मिल रहे हैं। इन्वेस्टर्स में F I and D I वालों की होल्डिंग्स भी हमें अच्छी खासी देखने को मिल रही है। प्रोमोटर्स की होल्डिंग सेवेंटी फाइव परसेंट हमें नजर आ रही है। देखिए दोस्तों, IREDA के अगर टारगेट्स देखे जाए तो शॉर्ट टर्म व्यू के हिसाब से एक अच्छा खासा रिटर्न भी मिलेगा, लेकिन जो लोग medium term and long term रुकेंगे उनको बहुत ही अच्छे रिटर्न मिलेंगे। आरएसआई के हिसाब से अगर देखा जाए एक अच्छा ब्रेकआउट मिल चुका है, फिफ्टी का जो रेंज है वो यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका है। ऐसे में अगर मैं बात करूँ शॉर्ट टर्म व्यू के हिसाब से, यहाँ पर देखिए IREDA ने एक सपोर्ट बनाया था जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो इजीली।
ये इसका यहाँ पर सपोर्ट था, जो कि स्टॉक जंप किया, अगेन गिरा, फिर एक बड़ा जंप आया, फिर यहाँ पे स्टॉक ने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद अगेन जंप दे चुका है। ब्रेकआउट जोन में अभी आपको बता देता हूँ, जो कि एक इंपॉर्टेंट लेवल है, जो कि ब्रेकआउट लेवल है। अभी के टाइम ये सारे लेवल मैं आपको हटा के दिखाता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैंने एक लेवल दिया था जब ये शेयर जंप कर रहा था, आप चाहे तो मेरे पुराने वीडियो भी देख सकते हो। तो वहाँ पे मैंने आपको एक लेवल दिया था कि जो स्टॉक है वो मैक्सिमम जब जाएगा तो आपका सिर्फ और सिर्फ 215 तक ही जाएगा, मैक्सिमम ये शेयर 215 तक ही जाएगा। अब ऐसा मैंने वहाँ पे क्यों बोला था, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर एक अपना इंपॉर्टेंट लेवल जो है वो निकल के आ रहा था, जो कि दोस्तों फिबोनाची का लेवल उसे हम कहते हैं। जैसा कि मैंने फिबोनाची यहाँ से यहाँ तक सेटल किया था एंड वहाँ पे जो लेवल हमें देखने को मिला दोस्तों वो था अपना दो सौ तेरह रुपये का लेवल के आसपास। जैसा कि दोस्तों मैंने उस टाइम फिबोनाची लेवल यहाँ पे लगाया, हाईएस्ट लेवल जो निकल के आ रहा था वो यहाँ पे दो सौ चौदह रुपये था एंड मैक्सिमम दोस्तों आपका शेयर 214 गया एंड वहाँ से आपको गिरते हुए देखने को मिला। उसमें पहले मैंने टारगेट भी दिए थे, टेलीग्राम पर भी दिए थे, टेलीग्राम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो ज्वाइन हो सकते हो। यहाँ पे 140 का अपने लेवल दिया था, उसके बाद एक सौ अड़सठ का लेवल, उसके बाद एक सौ संतानवे का लेवल, फिर 200 का लेवल, एंड सारे टारगेट अपने हिट हुए। उसके बाद जब गिरावट हो रही थी तो मैंने एक लेवल सजेशन दिया था कि यहाँ तक ये जो स्टॉक है वो गिर सकता है। अब फिबोनाची का लेवल दोस्तों उस हिसाब से कैसे लेवल मैंने दिया था, इस प्रकार से, जैसे फिबोनाची मैंने लगाया उसमें अपने ये जो लेवल निकल के आ रहे हैं ये अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट थे, zero point five one five five का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, वहाँ तक ये शेयर आया। जैसे ही वो लेवल ब्रेक हुआ तो नीचे में मैंने आपको लेवल दिया था 140 और 120, तो 140 तक आया एंड 120 रुपये का जो ये लेवल है यहाँ से शेयर रिवर्स हो गया, यहाँ तक ये स्टॉक आया, यहाँ से रिवर्स हो गया। तो अब जब यहाँ पे तेज़ी आ रही है तो आगे कहाँ तक ये जो स्टॉक हमें जाते हुए नजर आएगा। देखिए अभी जो ये तेज़ी आ रही है तो ऐसे में इसके लिए मेन लेवल कौन सा है वो अभी के समय में आपको बता देता हूँ। अभी यहाँ पे जो ये एक जंप हमें देखने को मिल रहा है तो IREDA के लिए अपना एक इंपॉर्टेंट लेवल दोस्तों रहने वाला है 0.5 का लेवल। अभी ये जो शेयर क्लोजिंग दिया है वो 0.382 के लेवल पे क्लोजिंग दिया है, एक सौ छप्पन के लेवल पे। अभी इसका मेन इंपॉर्टेंट लेवल है 167, एक सौ सड़सठ रुपये का एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर ये कंपनी इस लेवल को ब्रेक कर देती है तो यहाँ पे एक मेजर लेवल रहने वाला है 178 और यहाँ पे ये दो लेवल है, एक सौ, एक सौ अड़सठ और एक सौ अठहत्तर, ये दो लेवल है। अगर ये दो लेवल शॉर्ट टर्म में ब्रेक हो जाते हैं तो यहाँ पे इजीली ये कंपनी आपका 200 का लेवल भी ब्रेक कर लेगी। और उसी के साथ साथ यहाँ तो शॉर्ट टर्म में ये व्यू है एंड शॉर्ट टर्म में अपना एक सौ अड़सठ, एक सौ अठहत्तर ये दो लेवल है। लेकिन अगर आपका व्यू इलेक्शन तक है तो ये स्टॉक इजीली 200 220 रुपये तक के टारगेट्स आपको दिखा सकता है। एंड इलेक्शन के एक महीने बाद तक भी आप होल्ड करते हैं तो 250 का लेवल भी हमें यहाँ पे दिख सकता है।